पूरे लेबनान के जनता जल रही है लेकिन इसके बावजूद हिजबुल्ला हथियार डालने को तयार नहीं है और अब हिजबुल्ला अपने तरकष से ऐसे ऐसे हथियार निकाल रहा है जिनका इस्तमाल उसने अभी तक नहीं किया था यहां तक कि हिजबुल्ला के ड्रोन, रॉकेट और मिसाइले अब इस्राइल के और ज्यादा भीतर तक हमला कर रही है इसका जीता जाकता सबूत 19 अक्टूबर 2024 को नेतन्याहू के घर पर हुआ ड्रोन हमला है और यहीं वज़ा है कि अब हिजबुल्ला ने कह दिया है कि वो इस्राइल के सामने एक इंच तक नहीं जुकेगा हलंकि इस्राइली फौज भी हिजबुल्ला की कमर तोड़ने में लगी हुई है लेकिन IDF के तमाम हमलों के बावजूद हिजबुल्ला IDF के उपर दनादन हमले करने में लगा है और अब इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने इस्राइल को एक बड़ा जटका दे दिया है दरसल हिजबुल्ला ने लेबनान के जिपचिट कजबे में IDF के हरमस 450 ड्रोन को धेर कर दिया हिजबुल्ला के मताबिक 22 अक्टूबर 2023 को शाम करीब 5 पचकर 40 मिनट पर इस ड्रोन को निशाना बनाया गया हिजबुल्ला के मताबिक इस्राइल के एक और हरमस 450 ड्रोन पर जमीन से हवा में वार करने वाली मिसाइल से हमला किया गया ये ड्रोन लेबनान के अलक इकलिम इलाके में उड़ रहा था हालांकि हिजबुल्ला के हमलों के वजह से इस ड्रोन को पीछे हटना पड़ा आपको बता दे कि 15 अक्टूबर 2024 से हिजबुल्ला इस्राइल के चार हरमस वेरियंट के ड्रोन गिरा चुका है इसमें एडवांस हरमस 900 ड्रोन भी है और इस अटैक के अलावा हिजबुल्ला ने आईडिएफ के उपर लेबनान के भीतर और बाहर दर्जनों हमले किये हायलसानिकों को भरती किया है वही दूसरी तरफ हिजबुल्ला का ये भी कहना है कि उसने लेबनान बौर्डर के पास आईडिएफ के 6 मेर कावा टैंक को कोड़ा दिया इन में से 5 टैंकों पर एंटी टैंक गाइड़ेड मिसायल से हमला किया गया था इन में से एक टैंक रब अल थलातीन गाउं के बौर्डर के पास नष्ट किया गया जब के एक दूसरा टैंक इसी एलाके और अल-तययबे के बीच में हिजबुल्ला के हमले के वजह से तबाह हो गया हिझबुला का कहना है कि बागी टैंकों को ओडी सियाह अलतयियबे और मिसगाव अम के बाहरी इलाखों में निशाना बनाया गया हिझबुला ने दावा किया कि I.D.F के लेबनान पर जमीली हमना करने के बाद उसने I.D.F के कुल 26 मेर कावा टैंकों को वड़ा दिया है और इन हमलों के दर हिजबुला ने उत्री इसराइल के तटवर्ती इलाके में भी ड्रोन्स का एक जथा फायर किया और इस हमले के वज़ा से मैनिजशे और नेतन्या सेटल्मेंट के उत्तर पूर्वे इलाकों में हवाई हमलों के साइरन बजे गौर करने वाली बात ये है कि पूरा ही इलाका लेपनान बॉर्डर से करीब 86 किलोमीटर की दूरी पर है हिजबुला का ये भी कहना है कि कबजे वाले फिलीसीन के कई जिलो में ये ड्रोन करीब 40 मिनट तक मन राते रहें क्योंकि इसके बाद मैंने शाब रिगेड हेटकॉर्टर्स पर एक ड्रोन जाकर फट गया क्योंकि IDF के जेट्स और हेलिकॉप्टर इन ड्रोन्स को इंटरसेप्ट ही नहीं कर पाए